एक ऐसा कीड़ा जो मिल जाए तो पलक जपकते ही आपको करोड़ पती बना सकता है। बहुत से लोगों को आपने जानवर पालते तो देखा होगा जिसमें लोग कुटे बिल्ली खरगोष जैसे जानवर लोग शौक से पालते हैं। जिसमें कुछ लोग कुटे को घर की रखवाली करने के लिए पालते हैं। तो कुछ को पालने का शौक होता है। पर कीड़े मकोडे पालते हुए आपने किसी को नहीं देखा होगा और ऐसा शौक भी बहुत कम लोगों को होता है। लेकिन आज हम जिस कीड़े के बारे में आपको बताने जा रहे है। उसकी कीमत सुनने के बाद आपको भी कीड़े मकोडे पालने का शौक जबर्दस तरीके से चड़ जाएगा और आप तो उस कीड़े को धूनने लग जाएंगे कि खास वो हमें भी मिल जाए और कोई धू पाते हैं और एक कीरा मिल जाए और वो आपको करोड़ पती बना दे तो मजा आ जाए अब आप सोच रहे हूंगे ये कौन सा कीरा होता है जो करोड़ पती बना सकता है तो आपकी जानकारी के लिए बता दे कि इस कीरे का नाम स्टैग बीटल है जो एक दुरलब प्रजाती क कीरा है जो पचास लाग से लेकर एक करोड तक में बिकता है और ये बहुत ज्यादा महेंगी दवाई बनाने के काम आता है जिससे बहुत सी बीमारियों का इलाज किया जाता है इसकी पहचान कैसे करनी है अब आप सोच रहे होंगे ऐसे तो दुनिया में हजारों लाखों की होते है तो इससे पहचाने के कैसे तो इसकी पहचान करने के लिए इसका सिर होता है जो काले रंग का होता है और थोड़ी चमक होती है और सिर से दो सीन निकले रहते है जो दिखने में थोड़ा अलग से लगते है और इसकी लंबाई के हिसाब से बड़े भी होते है और स्ट स्टैंग बीटल कहां रहते हैं ये ऐसा कीरा होता है जो गर्मी वाली जगे ही रह सकता है सर्दी इससे सहन नहीं होती है और सर्दी में तो ये के कीरे मर जाते हैं ये गावों में खात के धेर के नीचे या जहां ज्यादा गर्मी होती है वहां ये कई बार देखने को मिल जाते है क्या खाते है स्टैंग बीटल स्टैंग बीटल लावा सरती लकडी को खाते है फलोकारस भी पीते है और कुछ कीडे मकोडे खा कर भी जिंदा रह सकते है और कुछ ना मिले तो ये पानी पीकर भी जिंदा रह सकते है और इनकी उम्र साथ साल तक ही होती है प्लीज दोस्तों मैं चैनल को सब्सक्राइब करना मैं आपके लिए बहुत मेहनत करके वीडियो बना कर लेकर आती हूँ मुझे थोड़ी सी स्पोर्ट करो